नमस्कार, मैं TARUN VERMA, दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा rTMS और OCD के बारे में। rTMS मतलब repetitive Transcranial Magnetic Stimulation, जो कि एक तरीके का treatment होता है। क्या वह OCD में लिया जा सकता है? क्या वो OCD में लेना सेफ है? क्या उसके कोई side effects हो सकते हैं? और हमें क्या उम्मीद करनी चाहिए अगर हम rTMS का treatment ले रहे हैं OCD के treatment में? साथ ही हमें ये कंसिडर करना इस treatment को क्यों ज़रूरी है कुछ हालातों में, कुछ कंडीशंस में। तो आइए इस पर बात करते हैं। repetitive Transcranial Magnetic Stimulation, जिसको rTMS या रिपीटिटिव TMS भी कहा जाता है, ये एक नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर है। मतलब इसमें दिमाग को खोला नहीं जाता, दिमाग के अंदर कुछ डाला नहीं जाता। दवा भी जैसे हम शरीर में खाते हैं, इसमें दवा की तरह भी कुछ शरीर में डाला नहीं जाता। तो इसको कहते हैं नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर। ये एक ऐसा प्रोसीजर है जो एक मैग्नेटिक डिवाइस की मदद से दिया जाता है। एक चुंबकीय उपकरण होता है जो एक छोटी सी डिवाइस होती है जिसे स्कल के ऊपर, मतलब आपका जो ऊपर सर होता है, खोपड़ी जिसे कह लीजिए, उसके ऊपर उस मशीन को, उस मैग्नेटिक डिवाइस को लगाया जाता है। छोटी सी डिवाइस होती है जिसके थ्रू मैग्नेटिक करंट भेजा जाता है। करंट मतलब इलेक्ट्रिक करंट नहीं, मैग्नेटिक वेव, मैग्नेटिक फील्ड भेजी जाती है दिमाग में। ये जो सील्ड डिवाइस होती है, सील्ड होती है बेसिकली ये, इसके अंदर एक तार होती है, तार की एक कॉइल होती है जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी दौड़ती है और वो इलेक्ट्रिसिटी के दौड़ने से, बिजली का करंट दौड़ने से उस डिवाइस के अंदर जो तार है उसके थ्रू एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, चुंबकीय एक क्षेत्र, चुंबकीय फील्ड पैदा होती है जो कि आपके दिमाग में भेजी जाती है या आपके दिमाग के ऊपर, सर के ऊपर उसे भेजा जाता है, उसे पैदा किया जाता है इस मैग्नेटिक फील्ड को, जो आपके दिमाग में जाकर इलेक्ट्रिक करंट पैदा करते हैं या उसको बढ़ा देते हैं। हमारे दिमाग में जो कोशिकाएं होती हैं, न्यूरॉन्स होते हैं, उनमें पहले से ही बहुत सारा करंट दौड़ रहा होता है, बहुत सारा जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज है उसमें हो रहा होता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपके दिमाग में करंट दौड़ाया जा रहा है मतलब कुछ अलग चीज दी जा रही है आपको, कुछ नई चीज दी जा रही है जिसका कोई बहुत घातक प्रभाव होगा, ऐसा नहीं है। OCD या किसी भी दूसरी बीमारी में, Depression हो गया या स्किज़ोफ्रीनिया हो गया, इसमें हमारे दिमाग में जो करंट होता है, जो ऑलरेडी होता है, दौड़ रहा होता है, वो थोड़ा धीमा पड़ जाता है। उसको तेज करने का काम ये मैग्नेटिक फील्ड करती है और वो मैग्नेटिक फील्ड जब दिमाग के करंट को तेज कर देती है तो उससे हमारा दिमाग सही तरीके से काम करने लगता है, ज़्यादा तेजी से हमारा दिमाग वर्क करने लगता है, उसकी फंक्शनिंग बढ़ जाती है। एमआरआई जो स्कैन होता है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, उसी की तरह ये टेक्निक काम करती है।
तो काफी सारे हमारे ब्रेन के अंदर ऐसे सेल्स होते हैं, न्यूरॉन्स होते हैं, जो कोई ना कोई अलग-अलग बीमारियां लाते हैं। जैसे OCD के लिए अलग सेल्स होंगे दिमाग में, या ये कह लो कि अलग हिस्से में होंगे। Depression के लिए एक अलग हिस्से में सेल्स होते हैं, स्किज़ोफ्रीनिया या कुछ और बीमारियां होती हैं उनके लिए दिमाग के अलग एरिया होते हैं जहां पर जो हमारे जो दिमाग के जो सेल्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। उनके अंदर की जो इलेक्ट्रिक फंक्शनिंग होती है, एक्टिविटी होती है, वो बिगड़ जाती है। तो OCD में भी ऐसा ही एक दिमाग का हिस्सा है जहां करंट ठीक से दौड़ नहीं रहा हमारे दिमाग में। इसीलिए क्योंकि हमारे दिमाग में करंट दौड़ता है, rTMS जैसी जो टेक्निक है, डिवाइस है, मेथड है, तरीका है, वो हेल्प कर सकता है, क्योंकि वो मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू हमें करंट पैदा कर देती है या उसे बढ़ा देती है। तो दवाइयां भी एक लेवल में यही काम करती हैं, हमारे दिमाग के करंट को बढ़ाती हैं, वो केमिकल लेवल पर बढ़ाती हैं। पुराने ज़माने में इलेक्ट्रिक शॉक दिए जाते थे, जिसको इलेक्ट्रोकन्वल्सिव therapy कहा जाता है, ECT। आज भी कई जगहों पर दिया जाता है, किसी-किसी केस में कंसिडर करना पड़ता है, बट पहले ज़्यादा दिया जाता था। वो भी इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है कि हमारे दिमाग में करंट को दौड़ाना होता है, उसको तेज करना होता है। हालांकि उसके नुकसान बहुत ज़्यादा होते हैं या होते थे ऐसा कहेंगे, जो इलेक्ट्रोशॉक दिया जाता है और वो दिमाग के ऊपर सीधे तौर पे असर करता है, जिससे दिमाग के अंदर काफ़ी सारी इंजरीज हो जाती हैं, डैमेज हो जाता है। rTMS इस मामले में काफ़ी सेफ होता है, दवाइयों की ही तरह ये काफ़ी सेफ होता है। तो हमारे दिमाग के कुछ हिस्से जो हैं वो उत्तेजित किए जा सकते हैं, मतलब स्टिमुलेट किए जा सकते हैं, अगर उनको बार-बार मैग्नेटिक फील्ड दी जाए, जिससे कि उनमें एक लंबे समय तक रहने वाला प्रभाव आ जाता है। तो एक बार अगर देंगे, दो बार देंगे तो उससे करंट दौड़ेगा, धीरे-धीरे अगर हम इसको बार-बार देते रहेंगे, कई बार देंगे, तो उससे क्या है, उस एरिया की जो एक्टिविटी है वो सक्रिय हो जाती है, मतलब अब वो बनी रह जाती है। अब उसमें कुछ समय के बाद मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा जो करंट दे रहे हैं उसको देने की जरूरत महसूस नहीं होती, बिना उसके भी वो करंट जो है वो दौड़ता रहता है। उधर के जो सेल्स होते हैं दिमाग के वो सक्रिय हो जाते हैं। और ऐसा देखा जाता है कि जब ये मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू जब करंट बढ़ाया जाता है तो उससे OCD या Depression या किसी दूसरी बीमारी के जो सिम्टम्स होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो OCD पर इसके काफी प्रभाव देखे गए हैं। treatment ये नया है, 10-12 साल पहले ही इसको अप्रूव किया गया है, FDA ने इसको अप्रूव किया है, जो कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन है एक, food and drug administration FDA, जो ट्रीटमेंट्स को रेगुलेट करती है। और इस पर जो स्टडीज हैं वो आज भी हो रही हैं, इस टेक्निक पर, इस टेक्नोलॉजी पर आज भी कई-कई अलग-अलग बीमारियों में अलग-अलग तरीके से इसकी एप्लीकेशंस को स्टडी किया जा रहा है। पूरी तरह से इसे स्टडी नहीं किया जा चुका है अभी। खासकर कि जो ज़्यादा जो देखने में जो चीज़ आती है वो ये कि किस बीमारी में दिमाग के कौन से हिस्से पे मैग्नेटिक इफेक्ट दिया जाए, इसको ज़्यादा स्टडी किया जा रहा है। इसे ज़्यादा देखने में इंटरेस्टेड हैं ज़्यादातर शोधकर्ता, क्योंकि यही एक कंफ्यूजन का एरिया है।
तो कौन से हिस्से में ब्रेन के हमें मैग्नेटिक इफेक्ट देना है, कौन सा एरिया टारगेट किया जाएगा, कितना टारगेट किया जाएगा, किस लेवल की मैग्नेटिक इफेक्ट दिया जाएगा उसे और कितने टाइम तक देना पड़ेगा, यही सब शोधों में अभी देखना बाकी है या देखा जा रहा है। पर काफी सारी बीमारियों में इसे अच्छे से देखा समझा जा चुका है और इसी पर आधारित होता है treatment की ड्यूरेशन और treatment की फ्रीक्वेंसी। तो कितना समय तक देना है, OCD है, Depression है, स्किज़ोफ्रीनिया है, एंजाइटी डिसऑर्डर है, ये भी डिपेंड करता है इस बात पर। दूसरा, कितना ज़्यादा सीवियर है OCD या Depression या एंजाइटी डिसऑर्डर, इस पर भी डिपेंड करता है कि कितना ज़्यादा दिया जाए। और साथ ही किसी के दिमाग के कौन से हिस्से ज़्यादा तौर पर प्रभावित होंगे या कौन सी बीमारी के हिसाब से प्रभावित होंगे, ये देखने के बाद, ये डिसाइड करने के बाद ही मैग्नेटिक इफेक्ट किसी एक पर्टिकुलर ब्रेन के एरिया पर दिया जाता है। तो कुछ लोगों को तो इस हिसाब से दिया जाएगा कि बीमारी का लेवल कितना है, ये डिसाइड करेगा। कुछ लोगों को इस बात पर दिया जाएगा कि वो कौन सी बीमारी से सफर कर रहे हैं, तो उस बेसिस पर दिमाग का अलग एरिया जो है, अलग जो रीजन है, वो डिसाइड किया जाएगा कि कहाँ पर दिया जाए। ऐसे करके इसको डिसाइड किया जाता है। तो 2008 में जब एफडीए ने अप्रूव किया था rTMS को यूनाइटेड स्टेट्स में Depression के treatment के लिए, तब ये कहा जाता था या ये गाइडलाइंस थी कि अगर Depression किसी एक Medicine से ट्रीट नहीं किया जा पा रहा है, तब उस केस में rTMS दिया जा सकता है। और इसको फिर न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इसराइल और कई सारे यूरोपियन देशों में इसको अप्रूवल दे दिया गया। जब इसको Depression के लिए सिर्फ यूज़ किया जाता था, तब जब Depression किसी दूसरे treatment पर रिस्पॉन्स नहीं देता था, मतलब कम से कम एक Medicine जो बहुत लंबे टाइम तक दी है उस पर कोई असर नहीं आया, जो कि एक सबसे इफेक्टिव Medicine में से एक होती है, या therapy पर भी जब असर नहीं आ रहा होता, तो उस केस में rTMS दिया जा सकता है। Schizophrenia, stroke, brain injury, migraine और कुछ क्रोनिक पेन वाली प्रॉब्लम्स पर इसको अभी स्टडी किया जा रहा है। तो बहुत सारी और कंडीशंस हैं जिसमें इसको स्टडी किया जा रहा है और इसके अच्छे रिजल्ट्स देखे तो जा रहे हैं, पर अभी गाइडलाइंस इंट्रोड्यूस करने के लिए, गाइडलाइंस को इशू करने में अभी थोड़ा समय है। तो सेफ्टी क्या रहती है इसकी और side effects क्या आते हैं? rTMS बहुत सेफ ट्रीटमेंट्स में से एक समझा जाता है, जो भी अभी तक की जो गाइडलाइंस है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो। हालांकि कुछ पेशेंट्स होते हैं जो हेडेक मतलब सरदर्द की समस्या रिपोर्ट करते हैं। कुछ लोगों को थोड़ा दिमाग के अंदर थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट होने लगता है, मतलब थोड़ा कोई मसल में दर्द हो जाएगा या कुछ ऐसा होगा। कुछ लोगों को थोड़ा सा चक्कर सा आ सकता है और कुछ लोगों को टिंगलिंग सेंसेशन हो सकती है अपने सर में, मसल्स में, सर में टाइटनेस हो सकती है, थोड़ा सा खिंचाव महसूस हो सकता है। ऐसा सब थोड़ा बहुत देखने में आता है, कुछ कुछ पेशेंट्स में देखने में आता है।
एपिलेप्टिक सीजर जो दौरा होता है, दिमाग का जो दौरा होता है, वो बहुत रेयर है, बहुत ही रेयर है, पर अगर वो कभी आ जाए तो बिल्कुल इस treatment को बंद कर देना पड़ता है, अगर ऐसा कभी हो जाए तो। आमतौर पे ऐसा होता नहीं है, पर आ सकता है rtms की वजह से। अगर बहुत ज़्यादा करंट अगर दिमाग से दौड़ गया तो दौरा पड़ जाएगा, अचानक से अनकंट्रोल्ड करंट अगर दिमाग से दौड़ेगा तो। और आमतौर पे ये तभी होता है जब किसी पेशेंट को हिस्ट्री होती है सीजर्स की, मतलब पुराना अगर उसमें हिस्ट्री है, उसको दौरे पड़े थे, तब उसके अंदर संभावना ज़्यादा होती है, क्योंकि दिमाग थोड़ा सेंसिटिव होता है दौरों के लिए। तो ऐसे केस में rTMS के दौरान दौरे पड़ सकते हैं। साथ ही साथ ऐसे पेशेंट्स में जिनमें पेसमेकर डला हुआ हो, उन्होंने लगवा रखा हो, या किसी और तरीके के कुछ मेटल के इम्प्लांट्स लगवाए हुए हों उन्होंने, या कोई और डिवाइसेस अगर बॉडी में लगवाई हुई हैं, तो उनमें भी rTMS नहीं दिया जाना चाहिए, उनमें भी नहीं दिया जाता। तो कहने का मतलब है कि side effects के तौर पे देखा जाए तो बहुत थोड़े से फिजिकल सिम्टम्स आते हैं सर में। सीजर दौरे सिम्टम हो सकते हैं, पर उन्हीं लोगों में ज़्यादा देखने में आएंगे जिनमें पहले दौरे पड़ चुके हैं, जिनको पहले भी कभी बचपन में या किसी बड़ी उम्र में सीजर की मतलब दौरों की प्रॉब्लम रह चुकी है, उसके लिए वो treatment ले चुके हैं या ले रहे हैं, हिस्ट्री रही है, पर यह बहुत रेयर होता है। साथ ही साथ किसी तरीके का कोई इम्प्लांट लगा है तो उस केस में नहीं दिया जाता, वहाँ थोड़ा रिस्क बना रहता है। अदरवाइज rTMS पूरी तरह से सेफ treatment है। तो आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए अगर आप ये treatment ले रहे हैं, तो आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, किस-किस चीज़ से गुजरना पड़ेगा, कैसे आपको ये treatment दिया जाएगा। repetitive TMS जो है वो दिन में एक बार या एक दिन में कई बार भी दिया जा सकता है, कई-कई दिनों के गैप पर भी दिया जा सकता है, या कई दिनों तक लगातार भी दिया जा सकता है। हफ्ते में एक दो बार दिया जा सकता है, डेली पाँच दिन हफ्ते में दिया जा सकता है, या ऑल्टरनेट डेज पे दिया जा सकता है। कई सारे इसके तरीके होते हैं, डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे या treatment के प्रोटोकॉल पे, बीमारी के हिसाब से और दूसरी चीज़ों को ध्यान में रख के दिया जाता है। बीस से लेकर साठ मिनट के आमतौर पर सेशंस होते हैं। हफ्ते में पाँच दिन तक आमतौर पे दिया जाता है, जो करीब छह हफ्तों तक चलता है। तो मतलब करीब करीब तीस सेशंस लेने पड़ेंगे छह हफ्तों तक, हर हफ्ते पांच सेशंस, कुल मिला के तीस सेशंस आमतौर पे लिए जाते हैं। ये Depression OCD के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। और एक सेशन बीस से साठ मिनट तक चलता है। तो कर कुरा के आपने कितने दे दिए होंगे, पंद्रह घंटे का करीब आपका treatment जाएगा, पंद्रह से बीस घंटे का आपका treatment बनेगा। एनेस्थीसिया नहीं दिया जाता, बेहोश नहीं किया जाता, किसी भी जगह को दिमाग के या किसी भी शरीर के हिस्से को सुन नहीं किया जाता। आप जगह रहते हो, आप पूरे होश में रहते हो, आप एक बड़ी सी चेयर पर, कुर्सी पर बैठे रहते हो, सब आपको पता होता है कि आपके साथ क्या किया जा रहा है, क्या होगा। पेनलेस होता है, कोई दर्द नहीं होता, कोई परेशानी नहीं होती, कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होता, कोई दवा नहीं दी जाती, कुछ नहीं दिया जाता। कभी-कभी आपको सर में जैसे जब एकदम से मैग्नेटिक पल्स जाता है तो कुछ गुदगुदाहट सी या कुछ ऐसी महसूस हो सकती है, पर एज सच आपको कुछ परेशानी होगी, दर्द होगा या कुछ डिस्कम्फर्ट होगा, ऐसा नहीं होता।
टिक टिक सी ऐसे आपको सर में किसी एक जगह पर फील हो सकती है, जैसे कि कुछ छोटा सा हल्के सी कोई चीज़ जो है बार बार उस पर टच हो रही है, छू रही है, या ठुक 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 ऐसे करके टैप हो रहा है जैसे कि वहां पर। अगर आपको लगे कि इस treatment में बहुत आवाज़ें हो रही हैं और आवाज़ें आपको बहुत परेशान कर रही हैं, क्योंकि जब मैग्नेटिक करंट जाएगा तो वो पल्सेस छोड़ेगा, तो उसमें क्या टुक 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 ऐसी आवाज़ें जाएंगी, तो अगर आपको वो बहुत डिस्कम्फर्ट लग सकता है, नॉइजी लग सकता है, परेशान कर सकता है, तो उसके लिए आप ईयर प्लग्स पहन सकते हो, ईयरफोन जैसा कुछ लगा सकते हो कानों में, जिससे आवाज़ या तो आएगी नहीं या बहुत कम आएगी। लॉन्ग टर्म इफेक्ट जो है इस treatment के कम से कम छः महीने तक रहते हैं, आमतौर पर देखने में आते हैं। हालांकि Medicine और साइकोथेरेपी भी उसके बाद लेनी पड़ती है मेंटेनेंस therapy के तौर पे। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप पर Medicine वर्क नहीं करी, therapy वर्क नहीं करी, तो आपने rTMS ले लिया और फिर उसके बाद आपने बाकी ट्रीटमेंट्स छोड़ दिए, ऐसा नहीं है। बाकी ट्रीटमेंट्स भी साथ में आम तौर पर लेने पड़ सकते हैं मेंटेनेंस डोज में, मतलब थोड़ी कम डोज में आपको दिया जाएगा treatment, या therapy आपको कभी-कभी लेनी पड़ेगी अपने दूसरे बिहेवियर्स या थिंकिंग पैटर्न के लिए। उनकी ज़रूरत पड़ सकती है, बट कई बार नहीं भी पड़ती ज़रूरत, बट आमतौर पे पड़ती है उनकी ज़रूरत। अगर कोई सिम्टम्स बाद में आ जाएं, जैसे कम से कम छः महीना बोला है, किसी-किसी के साथ हो सकता है चार महीने तीन महीने में सिम्टम्स रिटर्न कर जाएं, तो उस केस में उनको मेडिसिन्स दी जा सकती हैं, therapy दी जा सकती है, या उनका treatment अगर चल रहा है तो उसमें दवा की डोज बढ़ाई जा सकती है। या कई बार दोबारा से अगर सिम्टम्स रिटर्न कर जाएं तो उस केस में rTMS भी दोबारा दी जा सकती है, ये भी हो सकता है अगर करना पड़े तो। पर उसके लिए डॉक्टर को पूरा मॉनिटर करना होगा, डॉक्टर को पूरा जज करना होगा, चेक करना होगा, उसके बाद ही वो डिसाइड करेंगे कि आपका treatment कितनी देर में कंप्लीट समझा जाए और अगर दोबारा रिज्यूम करना है तो वो कैसे और कब किया जाए, और किया भी जाए या नहीं किया जाए, मतलब rTMS वाला treatment दोबारा किया जाए या ना किया जाए। इसलिए इसकी जो इफेक्टिवनेस होती है, असर जो होता है वो वेरिएबल होता है, मतलब किसी पे ज़्यादा किसी पे कम, कभी ज़्यादा तो कभी कम। और इसको हम पूरे सटीक तौर पे नहीं कह सकते कि ये सारे सिम्टम्स आपके दूर कर देगा या हमेशा के लिए दूर कर देगा। तो छः आठ महीने के लिए कम से कम इससे असर पड़ ही जाएगा, या ये कह लीजिए किसी किसी केस में साल भर भी असर पड़ जाएगा। कुछ ऐसे केसेस हो सकते हैं जिसमें शायद पूरी तरह से भी दूर हो जाए OCD या Depression, पर आमतौर पर आप देखेंगे वेरिएबल रहेगा, चांसेस हैं कि दोबारा से सिम्टम्स लौट सकते हैं। मतलब जो ये मैग्नेटिक इफेक्ट है, जो दिमाग के अंदर जो करंट का दौरा बढ़ा देगा, दौड़ता रहेगा, वो एक समय के बाद वो स्टेबल तो हो जाएगा करंट, मतलब आपको treatment नहीं भी ले रहे हो, पाँच हफ्ते छः हफ्ते में आपने treatment ले लिए, उसके बाद आपने छोड़ दिया, मतलब डेढ़ दो महीना आपने treatment लिया, उसके बाद छोड़ दिया, तो दिमाग तो वैसा का वैसा बना रह जाएगा, उसमें तो चेंज आ गया, वो तो अब आपके सिम्टम्स को कम कर गया, आपके अंदर बेहतरी हो गई, स्टेबल हो गए, पर वो एक लिमिट तक ही जाएगा, चांसेस ज़्यादा इसी के रहते हैं। इसीलिए इस पर अभी भी स्टडीज़ हो रही हैं, इसीलिए अभी भी हम इसको पूरे सटीक और पूरे इफेक्टिव और बेहतर treatment के तौर पे नहीं कह सकते।
इसलिए इसको हम प्राइमरी treatment के तौर पे भी नहीं ले सकते। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि चलो इससे जल्दी इफेक्ट आ जाएगा, दवा भी नहीं लेनी, कोई therapy भी नहीं लेनी, तो चलो यही treatment ले लेते हैं, छः महीना एक साल तो हम निकाल ही देंगे। ऐसे नहीं कर सकते आप। इससे तभी आपको फ़ायदा होगा जब आपका Medicine या therapy इफेक्टिव नहीं है और उसके बाद आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है और आपको यही treatment लेना पड़ेगा, तो उस केस में छः आठ महीने तो कम से कम आप रिलीफ ले सकते हो ना। उस बीच बहुत सारे आप बिहेवियर में, थिंकिंग में और लाइफस्टाइल में बदलाव ला सकते हो, जिससे आप बिहेवियर therapy या कॉग्निटिव बिहेवियर therapy से फ़ायदा ले सकते हो। तो आपके पास कम से कम चार छः महीने का टाइम मिल जाएगा आपको, जिसमें आप अपना सीबीटी से treatment करा सकते हो, उसे लर्न कर सकते हो, अपनी स्किल्स डेवलप कर सकते हो। वो आपको फिर हो सकता है बाद में आपके कंडीशन को बेटर करने में हेल्प करे, या उसकी वजह से ही शायद दोबारा आपको कभी OCD आए ही ना, या आपका OCD बहुत कम हो जाए। तो ये चीज़ की जा सकती है कि जितनी टाइम तक ये treatment के इफेक्ट्स हैं उतने टाइम में दवा भी ले ली जाए, therapy भी ले ली जाए, उतनी देर में इसके असर भी आ जाएंगे दवा और therapy के, और धीरे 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 आपको rTMS का जो इफेक्ट आया है वो हेल्प भी करेगा और वो ज़्यादा स्टेबल भी हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है rTMS का फ़ायदा लिया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं आपको देखना होगा थोड़ी समझदारी के साथ, थोड़ी विजडम के साथ, थोड़ा पॉजिटिविटी के साथ आपको ये treatment अप्रोच करना चाहिए। तो अगर आप पर therapy वर्क नहीं कर रही, मतलब आपके सिम्टम्स का इम्पैक्ट इतना ज़्यादा है, एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा होती है, बिल्कुल आप डिस्टर्ब्ड हो जाते हैं, फील करते हैं ऐसा, आपसे बिल्कुल therapy में वर्क नहीं किया जा रहा, दवा आप पर असर नहीं ला रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए हैं, तो rTMS से पहले तो अच्छा बेनिफिट ले लो। फिर उसके बाद जब स्टेबल हो जाओ, ये मत सोचो कि चलो इसका treatment का इफेक्ट आ गया, अब तो मुझे यही लेना है, अब तो मुझे therapy से भी छुट्टी मिल गई, दवाओं से भी छुट्टी मिल गई, ऐसा मत करें। कुछ महीने जब treatment का असर आ जाए, बना रहे, तो उसके बाद therapy या Medicine लेना आप शुरू करें और उससे जो इफेक्ट आ रहे हैं उससे अपने को स्टेबलाइज करें, उनकी मदद से अपने को बेटर करने की तरफ वर्क करें। क्योंकि आप बार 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 हर बार ये rTMS नहीं ले सकते। हो सकता है कि कल को स्टडीज बताएं कि जो लोग बार बार rTMS करवा रहे हैं, पैसा तो बहुत जाएगा ही जाएगा, वो तो चलो आपने मान लो खर्च करा भी दिया, पर बार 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 करने से हो सकता है कि लंबे टाइम में इससे ब्रेन में कुछ डैमेज हो जाए, कह नहीं सकते अभी। अभी तक के जो प्रोटोकॉल्स हैं वो बस यही बताते हैं कि इतने हफ्ते के लिए इतने इतनी बार दे दो, इतना इफेक्ट आ जाएगा और इतने टाइम तक टिका रहेगा। लॉन्ग टर्म treatment देना है, कितनी बार देना है, छः हफ्ते से ज़्यादा देना है या हफ्ते में पाँच बार एक बार दिए फिर हर दो दो महीने बाद रिपीट करना है, इस बारे में कोई गाइडलाइंस नहीं है, कोई ऐसी इंडिकेशंस नहीं है। इसलिए चांसेस ज़्यादा हैं कि डॉक्टर आपको एक ही बार देगा ये treatment, बार बार नहीं देता रहेगा। हो सकता है ऐसा हो आपके साथ, तो इसीलिए इस पर निर्भर ना रहें। ये कोई रामबाण की तरह कोई ऐसा ना समझें कि इससे सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, एक पड़ाव के तौर पे, एक स्टेज पे आपको काफ़ी मदद दे सकता है और इससे फ़ायदा लेकर आप आगे और बेटर अपने को कर सकते हैं। तो इसका फ़ायदा लें, इस पर निर्भर ना होएं।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो के नीचे कमेंट करें, शेयर करें वीडियो को। किसी को अगर इसकी हेल्प मिल सकती है तो उसको ये ज़रूर दिखाएं। चैनल भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।